हेलो एवरीवन, Teaching Sanstha में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। कल की क्लास में हमने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का दूसरा चरण देखा था। इसके पहले हमने पहला चरण देखा था, ठीक है ना, फिर दूसरा चरण देखा था। आज हमारा तीसरा चरण है और ये फाइनल है, ठीक है ना। तो उन्नीस सौ, उन्नीस सौ उन्नीस से लेके आपको उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक का हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है ना। जिन्होंने पिछली क्लास नहीं देखी है जाकर प्लीज़ देख लीजिएगा, आपके लिए बेनिफिट होगा। तो टॉपिक है आपका भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का तीसरा चरण, जो कि आपका समय है उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक। पहला पॉइंट है, इसे गांधी युग की, आ, के नाम से भी जाना जाता है। जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस का जो समय है ये गांधी युग के नाम से भी जाना जाता है और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का तीसरा चरण के नाम से भी जाना जाता है। प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार की सहायता पर केसर ए हिंद की उपाधि मिली थी। किसको? गांधी जी को, ठीक है ना। तो केसर ए हिंद की उपाधि किसे मिली? गांधी जी को। कब? प्रथम विश्व युद्ध में उन जब ब्रिटिश सरकार की सहायता की गई तब, ठीक है। उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में अहमदाबाद के किनारे, यानी समीप आप कह सकते हैं, अहमदाबाद के समीप साबरमती, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए जो है आपका मात्रा गलत है, ठीक है ना, लेकिन इस ध्यान में रखेंगे। साबरमती नदी के पा, के पास, ठीक है ना, साबरमती आश्रम की स्थापना की थी इन्होंने। किसने? महात्मा गांधी ने, ठीक है ना। अब बात करते हैं रोलेट एक्ट की। तो रोलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में जो है चला, इसे जो है आया और इसे काला कानून के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना। रोलेट एक्ट में क्या था? तो रोलेट एक्ट में यही था कि जो है काला कानून इसलिए कहा गया क्योंकि बिना अपील बिना दलील के इसमें बस शक के आधार पे लोगों को पकड़ा जाता था, ठीक है ना, उनके ऊपर कार्रवाई की जाती थी, ठीक है। तो ये चीज़ें था, इसलिए इसे काला कानून भी कहा गया। और इसी के विरोध में आपका दूसरा बात आता है यहाँ पे जलियांवाला बाग हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस की ईस्वी का, ठीक है। तो अब हम देखेंगे जलियांवाला बाग हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था और रोलेट एक्ट के विरोध में, ठीक है ना, पंजाब में ये हुआ था एक जनसभा, ठीक है ना, अमृतसर में, पंजाब के अमृतसर में एक सभा बैठी। तो सबसे पहली बात तो ये हुआ क्यों, सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को गिरफ्तार कर लिया गया था, ठीक है ना। पंजाब के ये नेतृत्वकर्ता थे जिनको जो है ब्रिटिश सरकार के द्वारा पकड़ लिया गया था, सैफुद्दीन किचलू को और डॉक्टर सत्यपाल को। अब इन्हीं के जो है इन्हीं के जो गिरफ्तारी था इसका विरोध करने के लिए 13 अप्रैल, ठीक है, 1919 में अमृतसर में जलियांवाला बाग एक है, वहाँ पे सभा आयोजित हुई और फिर वहाँ पे जो अमृतसर का फौजी कमांडर था जिसका नाम था जनरल डायर, ठीक है ना, इसने क्या कर दिया, गोली चला दी, ठीक है ना, बिना नोटिस के गोली चला दी, जिसमें बहुत सारे लोग घायल हुए, बहुत सारे लोग मारे गए, ठीक है ना। तो इसलिए ये जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। फिर आपका आता है कि यहाँ पे सरकारी जो रिपोर्ट बनी, ठीक है ना, सरकारी रिपोर्ट बनी, उसके आधार पे अगर बात करें तो 10 मिनट तक गोलीबारी किया गया और उसमें लगभग 400 व्यक्ति मारे गए, ठीक है ना। 10 मिनट के अंदर ही 400 व्यक्ति मारे गए, जिसमें 2000 लोग घायल भी हुए थे। तो काफ़ी बड़ी संख्या में लोग मारे गए थे, ठीक है ना। अब इसी को देखते हुए रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने अपना नाइटहुड की उपाधि त्याग दी, यानी ये नाइटहुड की उपाधि दिया गया था किसके द्वारा, ये ब्रिटिश सरकार के द्वारा दिया गया था, जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसे वापस कर दिया। वायसराय की कार्यकारिणी के सदस्य थे शंकर नायर जी, इन्होंने भी अपने वायसराय की कार्यकारिणी के सदस्यता से इस्तीफा दे दिया, ठीक है ना, त्यागपत्र दे दिया अपना, ठीक है ना। तो ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे सारे के सारे, ठीक है ना, क्योंकि इसमें स्किप करने वाली कोई पॉइंट्स नहीं है और मैं सारे पॉइंट्स से ही लेकर आई हूँ जो एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं, जो एग्जाम में आपके आ चुके हैं, ठीक है ना। खिलाफत आंदोलन की शुरुआत कब हुई, तो उस खिलाफत आंदोलन की स्थापना 1919 से 1921 ईस्वी तक चला ये खिलाफत आंदोलन। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश और उनके सहयोगी जो थे उन्होंने तुर्की पर अत्याचार किया, ठीक है ना, तुर्की पर अत्याचार किया और, और जो मुसलमान थे, ठीक है ना, तथा मुसलमानों के एक वर्ग को गहरा आघात पहुंचाया, ठीक है ना। तो उसमें आप जान ये आप जानते होंगे। यहाँ पे अगर बात करूँ तो सितंबर 1919 ईस्वी में अखिल भारतीय अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन किया गया। तो आपसे यही पूछता है, ये चीज़ पूछता है, ठीक है ना, ये चीज़ पूछता है, ठीक है ना। और ये पूछ लेगा किस समय, तो विश्व प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, ठीक है ना, तो ये ध्यान में रखेंगे। फिर आपका आता है असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 ईस्वी को चला। इसका शुरुआत गांधी जी के द्वारा किया गया, कब, 1 अगस्त 1920 ईस्वी में। गांधी जी ने इसी दौरान केसर ए हिंद की उपाधि वापस कर दी, ठीक है ना। नाइटहुड की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा कब वापस की गई, तो वो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ उसके बाद। लेकिन गांधी जी ने केसर ए हिंद की उपाधि वापस की तो ये असहयोग आंदोलन के समय किया था, ठीक है ना।
ओके, फरवरी फरवरी 1922 को गांधी जी ने वायसराय को धमकी दी पत्र के माध्यम से, ठीक है ना, पत्र के माध्यम से वायसराय को धमकी दी, ये ध्यान में रखेंगे। धमकी क्या दी, ये पॉइंट आप देखेंगे। यदि एक हफ्ते के अंदर सरकार की उत्पीड़न नीतियां वापस नहीं ली गई तो व्यापक सविनय अवज्ञा आंदोलन होगा, ठीक है ना, सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू होगा, ये धमकी दी गई। धमकी पूरी होने के पहले ही क्या हुआ, एक जो है घटना हो जाती है, चौरी चौरा कांड, ठीक है ना, जो गोरखपुर जिले में होता है। चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 को होता है। इसी की वजह से क्या होता है, यहाँ पे 22 जो पुलिस जो होते हैं, ठीक है ना, पुलिस वो जिंदा जला दिए जाते हैं। तो इससे जो है दुखित होके गांधी जी 12 फरवरी 1922 को, ठीक है ना, बारह फरवरी उन्नीस, पाँच फरवरी 1922 को ये घटित होता है। फिर 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन वापस ले लेते हैं गांधी जी, ठीक है ना, ठीक है ना, इसको स्थगित कर देते हैं। तो धमकी पूरा होने के पहले ही ये घटना हो जाता है और असहयोग आंदोलन को वापस लेना पड़ता है, ठीक है। सारे पॉइंट्स याद रखेंगे। स्वराज पार्टी का गठन होता है उसके बाद, आप जानते हैं 1922 में गया अधिवेशन होता है, ठीक है ना, और गया अधिवेशन के एक साल बाद 1923 को चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू मिलकर स्वराज पार्टी का गठन करते हैं। कहाँ पर? तो ये करते हैं इलाहाबाद में, ठीक है ना। मार्च 1923 ईस्वी को इलाहाबाद में स्वराज पार्टी के गठन करते हैं मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास, ठीक है ना। उद्देश्य क्या होता है इनका? कांग्रेस के अंदर रहकर चुनाव में हिस्सा लेना, ठीक है ना, फिर विधान परिषद में स्वदेशी सरकार की गठन करना, गठन की मांग ले करना और तथा पूरा ना करने पर विधान परिषद की कार्यवाही में बाधा डालना, ये इनका उद्देश्य था, ठीक है ना। स्वराज पार्टी का ये उद्देश्य था। पार्टियों को सर्वप्रथम सांसद बनने का मौका भी मिला इसी समय। 1925 ईस्वी को केंद्रीय विधानमंडल में विट्ठल भाई पटेल को चुना गया था, ठीक है, कब? 1925 को। तो ये बहुत बड़ा इनका वो था, जो है अचीवमेंट था कि केंद्रीय विधानमंडल में विट्ठल भाई पटेल को चुना गया। 1923 से 1924 ईस्वी में नगर पालिकाओं और स्थानीय निकायों का चुनाव हुआ, ठीक है। चित्तरंजन दास और विट्ठल पटेल ये इससे, और राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू ये इनसे संबंधित थे, किससे? स्वराज पार्टी से, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे। क्रांतिकारी आंदोलन होता है, ये क्या होता है क्रांतिकारी आंदोलन? तो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन, जिसे आप एच आर ए के नाम से जानते हैं, इसे ही क्रांतिकारी आंदोलन कहते हैं। तो अक्टूबर 1924 ईस्वी में इसकी स्थापना होती है एच आर ए की।
किस कौन कौन मिलकर करता है? तो सचिंद्रनाथ सन्याल, राम प्रसाद बिस्मिल और चंद्रशेखर आज़ाद, इन तीनों के सहयोग से एचआरए की स्थापना होती है, ठीक है। फिर क्या होता है, 9 अगस्त 1925 ईस्वी में उत्तर रेलवे सहारनपुर लखनऊ संभाग में के काकोरी नामक स्थान पर ट्रेन की डकैती हुई डाली जाती है, ठीक है ना। तो आपसे पूछता है कि कौन आ, कौन सी संस्था करती है, तो ये एचआरए की संस्था करती है, ठीक है ना। एचआरए संस्था जो है ये करती है 9 अगस्त को, ये पूरी लूटती है ट्रेन को, ठीक है ना, काकोरी नामक स्थान पर। अब इसे काकोरी कांड नहीं, काकोरी जंक्शन के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। उनतीस क्रांतिकारियों को अभियुक्त बनाया गया और अशफाक उल्ला खान, रामप्रसाद बिस्मिल, रोशन लाल और राजेंद्र लाहिड़ी, इन सभी को फांसी दे दी गई, ठीक है ना। इन सभी को फांसी दे दी गई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान में रखेंगे। फिर उसके बाद हिंदुस्तान सोशलिस्ट, वहाँ पे हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन था, अब यहाँ पे सोशलिस्ट जुड़ जाएगा, ठीक है ना। तो एच एस आर ए की स्थापना किसने की? ये सितंबर 1928 में चंद्रशेखर के नेतृत्व में इसकी स्थापना हुई। दो सदस्य थे, कौन कौन? भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त। इन दोनों ने मिलकर क्या किया, तो इन दोनों ने मिलकर 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को, ठीक है ना, 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को केंद्रीय विधानमंडल पर बम फेंका, ठीक है ना। तो एच आर ए के जो सदस्य थे उन्होंने काकोरी ट्रेन जगह पे ट्रेन को लूटा। एच एस आर ए ने के दो सदस्य थे, भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त, इन्होंने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को केंद्रीय विधानमंडल पर बम फेंका, ठीक है ना। लेकिन इस बम फेंकने का उन्होंने जो है बताया भी कि ये सिर्फ और सिर्फ किस लिए है, उन्हें उनके कान में आवाज़ पहुंचाने के लिए सरकार के, ठीक है ना। तो यहाँ पे नोट करके लिख लेंगे, पहली बार भगत सिंह ने इंकलाब जिंदाबाद का जो नारा है यहीं पे बुलंद किया था, ठीक है ना। और इंकलाब जिंदाबाद का जो नारा है इसकी रचना किसने की है, तो ये मोहम्मद इकबाल ने की है। मोहम्मद इकबाल ने इसकी रचना की है और इसे नारा बनाया दिया, इसका ये दिया पहली बार भगत सिंह ने, ठीक है ना। 27 फरवरी 1931 ईस्वी में को चंद्रशेखर आज़ाद पुलिस मुठभेड़ में मारे गए, ठीक है ना। पुलिस मुठभेड़ में 27 फरवरी 1931 ईस्वी को चंद्रशेखर आज़ाद मारे गए, ये ध्यान में रखेंगे।
फिर आपका आता है 23 मार्च 1931 को ईस्वी को, ठीक है ना, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु इनको ब्रिटिश सरकार के द्वारा फांसी दे दी जाती है, ठीक है ना। तो आ, उसके पहले तो 27 फरवरी को ही चंद्रशेखर आज़ाद मुठभेड़ में मारे जाते हैं। फिर आपका मार्च आता है 23 मार्च को भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी दी जाती है, ठीक है ना। अब आता है Indian Republic Army. Indian Republic Army की बात करूं तो इसका नाम है आईआरए। इसकी स्थापना बंगाल में सूर्य सेन ने किया था, ठीक है ना। सूर्य सेन ने किया था बंगाल में, चटगांव में, ठीक है ना। चटगांव में सक्रिय रहा। इसके सदस्य कौन कौन थे? और अनंत सिंह थे, अंबिका चक्रवर्ती, प्रीतिलता वाडेदार, गणेश घोष और कल्पना घोष। ये सभी के सभी आईआरए इंडियन रिपब्लिक आर्मी के सदस्य थे। सूर्य सेन ने इनकी स्थापना की थी बंगाल में, चटगांव में, ठीक है ना। नोट करके लिख लेंगे, 16 फरवरी 1935 ईस्वी को राजद्रोह के आरोप में सूर्य सेन को बंदी बना लिया गया, ठीक है ना। सूर्य सेन को बंदी बना लिया गया और सॉरी ये क्या है 1633, ठीक है ना। और फरवरी 12 फरवरी 1934 ईस्वी को उनको फांसी दे दी गई। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे कि उनको फांसी कब दी गई, 12 फरवरी 1934 ईस्वी को, और 16 फरवरी 1933 ईस्वी को उन्हें बंदी बनाया गया सूर्य सेन को। तो एक साल बाद ही इनको फांसी दी गई। साइमन कमीशन आता है। साइमन कमीशन भारत में प्रशासनिक सुधार के लिए, जांच के लिए, अपेक्षित सुधार के लिए आता है, ठीक है ना। 1919 ईस्वी में एक्ट के अनुसार 1927 ईस्वी में सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में एक आयोग गठित किया गया, ठीक है ना, जिसे आप साइमन कमीशन के नाम से जानते हैं। इसी बीच लाठी लगने पर लाला लाजपत राय की जो है मृत्यु हो जाती है पंजाब में, ठीक है ना। और 30 अक्टूबर 1928 ईस्वी को सैंडर्स की पुलिस अधीक्षक लाहौर की हत्या कर दी जाती है, ठीक है ना। तो जब ये लाला लाजपत राय को लाठी लगती है तो उसकी जो है सैंडर्स की फिर यहाँ पे हत्या की जाती है, ठीक है ना। कब? 30 अक्टूबर 1928 को, ठीक है ना, लाहौर में। H S R A H S R A Hindustan Socialist Republic Association के सदस्य होते हैं भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद और राजगुरु, ठीक है। बात करें यहाँ पे, इन्होंने ही मिलकर जो है सैंडर्स की हत्या कर किया है, इसे ध्यान में रखेंगे। साइमन कमीशन ने 19 मई 1930 में अपनी रिपोर्ट को प्रस्तुत किया, ठीक है ना, मई 1930 में। अब आता है आपका नेहरू रिपोर्ट, और नेहरू रिपोर्ट की बात करूँ मैं तो साइमन कमीशन का बहिष्कार करने पर लॉर्ड बर्कनहेड ने भारतीयों को संविधान बनाने की चुनौती दे दी, ठीक है ना। जब साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया भारतीयों के द्वारा, तो जो ब्रिटिश अधिकारी था वर्कन हेड्स, ठीक है ना, वर्कन हेड, इसने संविधान बनाने का जो है चुनौती दे दिया, ठीक है ना। फिर फरवरी 1928 ईस्वी में दिल्ली में सर्वदलीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। उसके बाद 11 मई 1928 ईस्वी को दूसरे सर्वदलीय सम्मेलन में पंडित मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में सात सदस्य इस समिति की स्थापित हुई थी, ठीक है ना। और 28 अगस्त 1928 ईस्वी को इसी समिति ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, नेहरू रिपोर्ट जिसे नाम हम देते हैं, ठीक है ना। तो नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत कब की गई? 28 अगस्त 1928 को, ठीक है ना, ये ध्यान में रखेंगे, ओके। फिर आपका आता है संस्थाएं और उन वह संस्थापक। तो ये चीज़ें हम पढ़ चुके थे इसके पहले, ठीक है ना, तो ये ध्यान में रखेंगे। अच्छा, तो हम यहाँ जो आपकी क्लास है, ये वीडियो ये लंबी हो रही है तो लंबी नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो लास्ट क्लास बची है उसे हम कल कंप्लीट कर देंगे। आज के लिए इतना ही। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि आपको जितने भी ये नोट्स है प्रोवाइड मैं कर रही हूँ ये आपको मिलती रहे। एग्ज़ाम तक आप ऐसे इसको पढ़ते रहेंगे ना तो आपका रिवीजन हो जाएगा और अच्छा खासा आपको लिखा हुआ नोट्स मिल जाएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि सभी को पता चले, सभी कनेक्ट हो सकें इस क्लास से, ठीक है। सेशन पसंद आई है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।